हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और शॉर्ट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। What is a black swan event. ये Black Swan घटना क्या है, ये जब होती है तो इसका दुनिया पे, सोसाइटी पे क्या इम्पैक्ट होता है, ये टर्म पिक्चर में कैसे आया और ये चर्चा में क्यों बना हुआ है, सब कुछ इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं BackBenchers Guru. अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ऐसे ही Current Affairs और General Knowledge videos के लिए। तो सीधा आते हैं, what is a black swan event. ये Black Swan Event एक ऐसी घटना है जो कि बहुत ज़्यादा अनकॉमन है, अनफोर्सीन है, जिसको कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता और जो कि दुनिया में शॉक क्रिएट कर दे। शॉक अच्छे वे में भी क्रिएट कर सकती है और नेगेटिव वे में भी क्रिएट कर सकती है, और जिसका सोसाइटी पे और दुनिया पे एक मेजर इफेक्ट होता है, मेजर इम्पैक्ट होता है। तो हमने क्या जाना, Black Swan Event क्या है कि एक ऐसी घटना है जो कि हाईली इम्प्रोबेबल है, बहुत ही रेयर है, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर है, और जिससे दुनिया को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट झेलना पड़ता है और लोग भी उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। अब लोग उससे नेगेटिव वे में भी प्रभावित हो सकते हैं और पॉजिटिव वे में भी प्रभावित हो सकते हैं। अगर नेगेटिव वे में प्रभावित होने का चांस होगा, अगर घटना बहुत ही ज़्यादा गलत होगी तो उसके लिए हम लोगों को तैयार रहना चाहिए, और पॉजिटिव वे में इम्पैक्ट करेगा तो हम लोगों को उसको टैप इन करना चाहिए, उसका यूज़ फ्यूचर बिल्ड करने के लिए करना चाहिए। तो आगे हम लोग ऐसी घटनाओं का एग्जाम्पल भी देखेंगे। हालांकि ये कोई फिक्स्ड टर्म नहीं है, साइंटिफिक टर्म नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ कुछ इवेंट्स दुनिया में ऐसे हुए हैं, कुछ कुछ घटनाएं दुनिया में ऐसी हुई हैं जिनको हम लोग Black Swan Event कह सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं इस घटना की तीन डिस्टिंक्टिव क्वालिटीज़ होती हैं। क्या है वो quality? They are incredibly rare, बहुत ज़्यादा रेयर है, बहुत ही मतलब कम आपको देखने को मिलेगा ऐसी घटना। अनफोर्सिएबल है और अनएक्सपेक्टेड है, आपको सरप्राइज लगेगा कि अरे ये भी हो सकता है, ठीक है। दूसरा है कि जब ये घटना होती है तो इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, बहुत ज़्यादा, पूरी दुनिया इससे प्रभावित होती है। और तीसरा है कि जब आपको एक्सप्लेनेशंस दिए जाएंगे, जब घटना हो जाएगी उसके बाद आप पता करोगे ना ये घटना क्यों हुई, तो आपको लगेगा हाँ ये तो प्रेडिक्ट किया जा सकता था, इसके लिए हम लोग तैयार क्यों नहीं थे, ठीक है। तो पहला बहुत रेयर है, दूसरा जब ये होती है तो इसका दुनिया पे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होता है, और थर्ड कि जब हो जाएगा ना, होने के बाद आपको लगेगा हाँ ये तो हम प्रेडिक्ट कर सकते थे, हम इसके लिए तैयार क्यों नहीं थे, ठीक है। अब ये पिक्चर में कैसे आया? पिक्चर में आया कि यूरोपियंस को सत्रहवीं शताब्दी तक लगता था ना कि दुनिया में सिर्फ वाइट स्वान होते हैं, मतलब वाइट हंस होते हैं, सादा हंस होता है दुनिया में। लेकिन जब एक डच, डच एडवेंचरर जब ऑस्ट्रेलिया गए ना, तो उनको पता चला कि हाँ ब्लैक हंस भी होता है दुनिया में। जब वो ऑस्ट्रेलिया गए तो उन्होंने ब्लैक हंस को देखा, काले हंस को देखा, तब उनको रियलाइज हुआ कि नहीं दुनिया में ब्लैक हंस भी होता है। तब दुनिया को पता चला ब्लैक हंस के बारे में। तो ये इतना रेयर था यूरोपियंस के लिए, तो उन्होंने ये टर्म कॉइन किया कि दुनिया में Black Swan भी होते हैं, ठीक है। तो इसका ओरिजिन आपको समझ में आ गया कि ऑस्ट्रेलिया गए एक डच एक्सप्लोरर, उन्होंने पहली बार Black Swan को देखा, काले हंस को देखा, तब उनको पता चला कि दुनिया में काला हंस भी होता है। अब आते हैं कि Black Swan Event को हम लोग ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये देखो, मैंने एक रफ ग्राफ बनाया है कि वाई एक्सिस पे मैंने फ्रीक्वेंसी और लाइकलीहुड लिया है कि ये घटना होने का क्या चांस है, और एक्स एक्सिस पे सीवियरिटी और इंपैक्ट लिया है कि ये घटना होगी तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो वाई एक्सिस पे देखो, बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी नहीं है इसकी, बहुत लो फ्रीक्वेंसी है, इसके होने के चांसेस बहुत ही कम है। ये आप ब्लैक हंस के सामने देखो, ये बहुत ही कम चांसेस है, लेकिन इंपैक्ट देखो, इंपैक्ट बहुत ही ज़्यादा है। तो होने के चांसेस बहुत कम और इंपैक्ट बहुत ही ज़्यादा। तो ये Black Swan घटना को डिफाइन करता है कि इंपैक्ट बहुत ज़्यादा, इंपैक्ट बहुत ज़्यादा और होने का चांस बहुत कम। ठीक है, अब आते हैं ये आया कहाँ से। तो एक स्कॉलर हैं, एक फाइनेंस के प्रोफेसर हैं, Naseim Nicholas Taleb, एक राइटर भी हैं, इन्वेस्टर भी हैं। तो उन्होंने 2001 में पहली बार Black Swan थ्योरी दी और 2007 में इसी के नाम से एक बुक पब्लिश किया जिसका नाम था the Black Swan, the impact of the highly improbable. Highly improbable का दुनिया पे क्या इंपैक्ट होगा उसको वो Black Swan के नाम से कहते हैं। ठीक है, और तलेब का बुक क्या फोकस करता है कि अगर नेगेटिव वे में Black Swan इंपैक्ट करेगा, अगर इसका दुष्प्रभाव पड़ेगा, तो आपको सिस्टम में ऐसा robustness, ऐसी तैयारी रखनी होगी, ऐसा रेजिलियंस रखना होगा कि सिस्टम, आपकी दुनिया, आपके लोग उस इवेंट से कोप अप कर जाएं। ठीक है, और उस Black Swan Event आने की स्थिति में आपकी, आपका क्या रिएक्शन होगा, आप कैसे रिएक्ट करोगे। तो सबसे ज़्यादा जो रेयर घटना है उसकी तैयारी को हम लोग Black Swan Event से डील करने की तैयारी कह सकते हैं। लेकिन आपके दिमाग में सबसे पहला पिक्चर आ रहा होगा कोविड नाइन्टीन का। कोविड नाइन्टीन क्या एक Black Swan Event है? इसमें स्कॉलर्स में मतभेद है, बहुत सारे लोग हाँ कहते हैं, लेकिन ये जो ओरिजिनल स्कॉलर हैं जिन्होंने ये टर्म कॉइन किया था, Naseim Nicholas Taleb, ये उसको कोविड नाइन्टीन की घटना को Black Swan Event नहीं मानते हैं, नहीं मानते हैं। क्यों नहीं मानते हैं? क्योंकि उन्होंने कहा कि ऐसी घटनाएं प्रेडिक्टेबल थी, हमने बहुत सारे वायरसेस को देखा, स्पेनिश फ्लू को भी देखा पूरी दुनिया में फैली, लेकिन कोविड नाइन्टीन के लिए हम लोगों को तैयार रहना चाहिए था, दुनिया भर की सरकारों को तैयार रहना चाहिए था। तो कोविड नाइन्टीन एक Black Swan Event नहीं है निकोलस तलेब के हिसाब से। तो इसका एग्जाम्पल क्या है Black Swan घटना का? तो जिम्बाब्वे में हाइपर इन्फ्लेशन को कुछ लोग बोलते हैं, 2008 का जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था उसको बोलते हैं। ठीक है, तो Black Swan घटना का आपको क्रूड एग्जाम्पल समझना हो तो आप ये समझो, अगर अचानक से कोई क्राइसिस आ गई जिसको हमने प्रेडिक्ट नहीं किया था, और जब आ जाए उसके बाद कहें कि हाँ हाँ हम तो इसको प्रेडिक्ट किए थे पहले से, तो वो, वो सारी घटनाएं Black Swan Event कहलाती हैं। अब ये चर्चा में क्यों है? अभी RBI ने रिसेंटली एक स्टडी जारी की है कि इंडिया में 2022 में कैपिटल आउटफ्लो पोर्टफोलियो इन्वेस्टर का बहुत ज़्यादा है, मतलब लोग पैसा भारतीय बाजारों से निकाल रहे हैं। ये इस साल 2,08,587 करोड़ का हो गया है, ठीक है, इस 2022 के कैलेंडर ईयर में अभी तक। और इतना ज़्यादा पैसा जब आपके देश से निकलता है तो आपकी इकोनॉमी पे उसका बुरा असर देखने को मिलता है, क्योंकि FPI major source of investment है इंडिया में। ठीक है, तो ये, ये और ज़्यादा बढ़ सकता है आने वाले समय में, और in case of a black swan event. तो RBI क्या कह रहा है कि in case of a black swan event, जो कि बहुत रेयर है, जिसको हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहे हैं, उस केस में ये एफपीआई भारत से, भारतीय बाजारों से इन्वेस्टर पैसा बहुत ज़्यादा निकाल सकते हैं और 7 से 8 लाख करोड़ तक ये पैसा निकाल सकते हैं भारतीय बाजारों से। तो उसके लिए हम लोगों को तैयार रहना होगा। तो Black Swan में अगर नेगेटिव इंपैक्ट होगा तो हमको तैयार रहना होगा। अगर कोई अच्छी चीज़ हो गई, अगर भारत में बहुत ज़्यादा अचानक से तेल के भंडार मिल गए तो वो हमारी इकोनॉमी को अच्छे से तरीके से इम्पैक्ट करेगी। तो बहुत सारे तेल के भंडार मिल गए तो हमारा इंपोर्ट बिल कम होगा, तो उस केस में भी हम लोगों को तैयार रहना चाहिए। तो Black Swan पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। पॉजिटिव होगा तो हम लोगों को टैप इन करना है, नेगेटिव होगा तो robustness, रेजिलियंस, रेजिस्टेंस, ताकि हम उससे डील कर पाएँ, ऐसी घटनाओं के लिए भी तैयार रहना है। तो होप करता हूँ आपको ये Black Swan event पसंद आया होगा। अब आप ये एमसीक्यू देखो और एमसीक्यू का आंसर दो अपने स्क्रीन पे, कमेंट सेक्शन में आंसर लिख के बताओ कि क्या है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है कि which of the following is a feature of black swan event, ठीक है। Black Swan Event का क्या फीचर है, ठीक है। तो ऑप्शन 1 है, ऑप्शन 2 है, ऑप्शन 3 है। आपको बताना है कि इन तीनों में से कौन सा सही है, ठीक है। तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो यहाँ तक देखा हो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग। जय हिंद।